Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा के दो स्टॉक के बारे में, यानी कि TATA POWER और टाटा स्टील के बारे में। यहाँ पर दोनों ही स्टॉक के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आ रही हैं, जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। और यहाँ से देखेंगे कि आखिर ये जो अपडेट्स निकल कर आ रही हैं, इन सभी अपडेट्स का इम्पैक्ट जो है वो शेयर के प्राइस पर कैसा पड़ सकता है और यहाँ से ये जो दोनों स्टॉक हैं वो किस पर्टिकुलर टारगेट की तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। लास्ट में दो हम ऐसे स्टॉक के बारे में भी बात करेंगे जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं। तो मैं तो आपसे बस यही रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए, सो that सारी चीज़ें जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे TATA POWER के बारे में। तो TATA POWER की आज की क्लोजिंग हुई है पॉजिटिव, 437 पर शेयर की क्लोजिंग हुई है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम जो है वो शेयर में बना हुआ है। यहाँ पे अगर आप देख पाओगे तो आज 444 यानी कि 444 के हाई तक शेयर गया है और 431, 431 पर ओपन हुआ था, 429, 429 का लो बनाया, 437 के आसपास की क्लोजिंग है। यानी कि एक ठीक ठाक सा हम यहाँ पर इसका ट्रेडिंग सेशन जो है वो देख सकते हैं कि आज के दिन एक ठीक ठाक सा सिनेरियो देखने को मिला। मैं आपको अगर इसका वॉल्यूम और डिलीवरी का एनालिसिस दिखाऊं तो इसमें एक चीज़ अच्छी नज़र आती है कि कभी-कभी इसमें जो डिलीवरी परसेंटेज है वो 40-45 तक भी जा रही है, तो ऑन एन एवरेज 30 के आसपास देखने को मिल रही है। तो वॉल्यूम अगर आप देखोगे 9 अप्रैल को अच्छा खासा आया था, लेकिन ये कंसिस्टेंसी अभी इस, अ, इसके वॉल्यूम में देखी जाए तो वो उतनी अभी तक नज़र नहीं आ रही है। अब मैं एक एक करके आपके सामने अपडेट्स रखता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पाओगे कि TATA POWER का जो मार्च का डेटा निकल के आया है म्यूचुअल फंड हाउसेस का, उसमें सबसे अच्छी बात यह है कि बिकवाली नहीं करी है किसी ने भी पूरी तरीके से। दो म्यूचुअल फंड हाउसेस हैं जिन्होंने एक्स्ट्रा इसमें बाइंग तो करी है, लेकिन जीरो एम एफ्स हैं जिन्होंने इसमें बिकवाली करी है। ये एक पॉजिटिव साइन होता है किसी भी कंपनी के स्टॉक के लिए कि अगर उसमें म्यूचुअल फंड हाउसेज खरीदारी कर रहे हैं कंसिस्टेंटली और उसमें बिकवाली नहीं कर रहे हैं तो आने वाले टाइम के लिए भी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वे में लिया जा सकता है। सेकंड अपडेट मैं आपके सामने यहाँ पर रखूँ तो देखो, Tata Power and Adani Power, it is what Kiran Jani of Jainam Broking says on these two stocks. यानी कि कुछ रिकमेंडेशंस निकल कर आई हैं इन दोनों स्टॉक पर, जिसमें अगर आप देखोगे तो TATA POWER और अदानी पावर को कवर किया है।
यहाँ पर आप देख पा रहे होगे इन्होंने बोला है कि Tata POWER ऑलरेडी एक ब्रेकआउट दे चुका है। मोमेंटम इंडिकेटर भी यहाँ से जिस अकॉर्डिंग दिख रहा है तो बुलिश जोन में जाते हुए नजर आ रहा है। 490 से 500 यानी कि 490 से लेके 500 तक के जो टारगेट हैं वो आप यहाँ पर लेकर चल सकते हो Tata POWER के, और ये बिल्कुल नियर टर्म में है। तो जो स्टॉक आपको साढ़े चार सौ के आसपास नज़र आ रहा है, बहुत जल्दी आपको पचास साठ रुपये का मोमेंटम उसमें देखने को मिल सकता है और यहाँ से पाँच सौ रुपये तक ईजिली जाते हुए नज़र आ सकता है। 420 का यानी कि चार सौ बीस रुपये का आप स्टॉप लॉस मेंटेन करके चल सकते हो अगर आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म में बने हुए हो। बाकी सारी चीज़ों के लिए तो यहाँ पे चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव ही नज़र आ रही हैं। वहीं आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने भी इन जो, इसको कवर किया। Tata POWER अगर आप देखो जब 430 पर था यानी कि 430 पर था, तब आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने यहाँ पर इसको कवर किया था। इन्होंने बोला था अगर आप अगले दो हफ्ते के हिसाब से देखते हो तो 418 से लेकर 425 की रेंज में इसमें बाइंग कर सकते हो, यानी कि 418 से लेकर 425। टारगेट दिया था 460 का यानी कि 460 का, और 402 यानी कि 402 का स्टॉप लॉस मेंटेन करने की सलाह दी थी। यानी कि 460 का जो टारगेट है वो लगभग अचीव होते हुए नज़र आ रहा है, और 500 रुपये के टारगेट तो मैंने आपको बता दिए जिसने भी यहाँ पर दिए हैं। ठीक है, तो ये टारगेट मैंने आपके सामने रखे हैं जिससे आपको एक काफ़ी हद तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बाकी अगर और टारगेट्स के बारे में बात करें तो और भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे कि जो आनंद राठी के एनालिस्ट हैं इन्होंने बोला है कि सपोर्ट बन रहा है 430 का, रेजिस्टेंट बन रहा है 445 का। अगर यहाँ से एक ब्रेकआउट मिल जाता है 445 से ऊपर के लेवल पर तो 470 यानी कि 470 रुपये के टारगेट बहुत ज़्यादा ईजिली नज़र आ रहे हैं। एक महीने का जो टाइम फ्रेम है 425 से 470 के बीच की ट्रेडिंग रेंज आप यहाँ पर लेकर चल सकते हो, यानी कि इस रेंज में ये शेयर जो है मूव करते हुए नज़र आ सकता है। तो ये कहानी ओवरऑल Tata POWER की। अब मैं आपको जल्दी से टाटा स्टील के बारे में और बता देता हूँ। टाटा स्टील में आज के दिन गिरावट थी और पॉइंट नाइन फोर परसेंट की गिरावट थी। 163 के आसपास शेयर की क्लोजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिली है। आ, जैसे कि मैंने आपको येस बैंक के बारे में बताया था, ऐसे ही यहाँ पे इनकी तरफ से भी नोटिस दिया गया है और नोटिस में बताया है जो भी ये सारी चीज़ें हैं, यानी कि जो इनके आरटीए है उनके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है और जो ओवरऑल कंपनी का यहाँ पे बता दिया गया है कि ये हमारे आरटीए हैं, तो जो भी फिजिकल शेयर्स या फिर और भी कुछ भी इश्यूज़ हैं तो इनसे ही कनेक्ट करना पड़ेगा। बाकी अगर आप यहाँ पे इनका म्यूचुअल फंड का डेटा देखते हो तो इसमें भी अच्छी चीज़ निकल के आई है कि तीन म्यूचुअल फंड हाउसेस ने इसमें खरीदारी करी है, वहीं कोई भी म्यूचुअल फंड हाउसेस ने पूरी तरीके से इसमें बिकवाली नहीं करी है। यानी कि टाटा स्टील में भी म्यूचुअल फंड का विजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव ही नज़र आ रहा है। तो ये है कहानी पूरी दोनों स्टॉक्स की। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर दो ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं। तो जो पहला स्टॉक है वो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, सेफलर इंडिया, ये स्टॉक थोड़ा सा महंगा ज़रूर नज़र आता है आपको, ये स्टॉक आपको थोड़ा सा महंगा ज़रूर नज़र आ रहा होगा, लगभग तीन हज़ार से ऊपर का। लेकिन अगर आप ओवरऑल चीज़ें देखते हो, जैसे कि अगर आप यहाँ पर एक साल के रिटर्न्स देखो तो उतने ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है, लेकिन पाँच साल में लगभग दो सौ परसेंट के रिटर्न्स हैं। बाकी अगर हम यहाँ पर और चीज़ों पर नज़र डालें तो वो आपके सामने मैंने रखी हुई है, जिसमें सेक्टर का पी अभी थोड़ा सा ज़्यादा है और ये थोड़ा सा सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। डिविडेंड यील्ड भी अगर हम देखते हैं तो इसकी ज़्यादा बेटर है। 44% एनालिस्ट रिकमेंड कर रहे हैं कि आपको इसमें पोजीशन बना लेनी चाहिए। लेकिन जो मेन चीज़ है कि आखिर इसमें जो हमें जो कॉर्पोरेट एक्शन है वो कौन सा मिल रहा है, तो वो मिल रहा है डिविडेंड, और डिविडेंड मिल रहा है छब्बीस रुपये का, 26 का आपको डिविडेंड मिल रहा है। 19 अप्रैल इसकी एक्स डेट नज़र आती है, यानी कि एक अच्छा खासा डिविडेंड जो है वो इस स्टॉक में दिया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं अपने लास्ट स्टॉक के बारे में, तो ये निकल के आता है इंटीग्रेटेड इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड, लगभग साढ़े छः सौ रुपये के आसपास ये ट्रेड करता है। देखो आज अगर आप यहाँ पर देखोगे तो जो चीज़ें नज़र आ रही हैं वो कुछ इस टाइप की हैं। बाकी अगर आप एक महीने में भी थोड़ा सा नेगेटिव, एक साल में हज़ार परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं, हज़ार परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स केवल एक साल में। और वहीं अगर हम पाँच साल में बात करें तो रिटर्न्स तो आप देख ही पा रहे होगे, यानी कि केवल कॉर्पोरेट एक्शन के हिसाब से ही नहीं, आप यहाँ पर देखोगे तो रिटर्न्स भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं। और वहीं मैं आपको डायरेक्टली लेके चलूँ कि आखिर यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शन कौन सा देखने को मिलने वाला है, तो कॉर्पोरेट एक्शन पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने चीज़ें आ जाएंगी। और यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है वन रेशियो वन का बोनस, वन रेशियो वन का बोनस देखने को मिलने वाला है। और ये जो है वो 16 अप्रैल को आपको इसकी एक्स डेट नज़र आती है, यानी कि ओवर
टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।